कमल पुश्पका कि इसके आखिर में दो पेज जो है यह आपको पूरी तरह मारदर्शन करेंगे इस काम को कैसे करना है कि मैं सबनता हूं यह बहुत बड़ी सेवा होगी आज मैं भी वैसे मैं नमोएप पर जाकर के भी इसको देखता रहता हूं और आज मैं भी तुरह बैटे बैटे फिर से एक बार उसकी तरब देख रहा था मेरा मन बड़ा भावुक हो गया तो मैं इसको देख रहा था हुआ ह रिष्यकुमार कौश्वल जी का चितर में देखना था, उनीसो चबवीस में मुगा जन्म हुआ था, मुझे उनके साथ काम करने का मोखा मिला था, और मैंने देखा था, वो तो जमु कश्मीर के से, वहां कभी सत्ता मैं हम हो सकते हैं, वो तो कभी सोचा भी नहीं था, लेकिन मैं आज जब देख रहा था, रिषी जी का चितर, याने जीवन के आखर दम तक, जब भी मिलो, वो आपको इतना उत्साइद कर देते थे, इतने प्रेरीद कर देते थे, याने शिकायत का नाम और निशान नहीं जी, और कम से कम सुविधाओं के साथ, हर कार्ग में मुझू कि अने इसे बहुत मैं रिषी को आरच के तुम्हें आज ऐसे ही मारा ध्यान गया तो मैं कह रहा हूं, मैं यहां मैं सब मैं कई लोग है जिनके दर्शन करना का मुझे सौभागी मिला है, लेकिन एपर तो बहुत है, और भी बहुत है, आपका कोई तहसिल ऐसा नहीं होगा, जहां जनसंग के जमाने के कोई ऐसे नाम नहीं हो, आज शायद मोजुद नहीं होगे, पुराने चीत्र होगे, उनके व्यक्तित्व के फोटू होगे, उनके परिवार के फोटू, अब तो कोई ऑफिस की स्पेस की तो कमी नहीं है, क्लाउड है पुरा, हम जितना ढाल सकते ह भारत की जनता पाटी और भारती जनसंग का एक इतनी बड़ी सेवा होगी हमारे से, हो सकता है कुछ लोग दल छोड़के चले गए होंगे, फिर भी हमें उनको इसमें जिक्र करना चाहिए, कि इस तारीक तक तो वह हमारे साथ थे, फिर छोड़ गए, छोड़ गए, क्या है किसी और दल में गए होंगे, गए होंगे, तेकि कभी तो हमारे साथ थे, कोई मुंसिप्रेटर का मेंबर बना होगा, कोई हमेले बना होगा, कोई MP बना होगा, कोई मंतली रहा होगा, कोई, यहने इतने लोग होंगे जी, भारती जनता पाटी ने समय सिमा में इसके पीशे लगकर के इस काम को करना चुछी मैं सच बताता हूं और दूसरा कभी हम भी अपने राज्य के लोगों के जीवन की और देखें कभी कभी इसकी चर्चा करें मिटिंग में हम कारकरताओं को कहें कि आप नमोएप पर जो हमारे डिस्टिक के पुराने कारकरताओं के नाम है उसमें से दस व्यक्तियों के विशे में सब के बीच में आकर बताओ अब देखिए ऐसी प्रणा मिलेगी कि कैसे कैसे लोगों ने काम किया होगा और मैं समझता हूं किसको हमने एक हमारी जीवन्त ववस्ता का हिस्सा बराना चाहिए क्योंकि हम कोई परिवान आधारित अभ्यक्ति आधारित लोग नहीं है हम परंपरा अधारित लोग है हम पुर्शारत के पराकरम के अधिश्चान पर चलने वाले लोग है और इसलिए हमारे लिए यह अपने आथ में बहुत बदी पूंची है और टेक्नलोजी का इससे बड़ा उत्तम उप्योग को और नहीं हो सकता जी इससे बड़ा उप्योग कर नहीं हो सकता है मैं मानता हूं सब्सक्राइब नमों एक पर बागी 500 चीजे कितनी अच्छी क्यों नहीं हो इससे बढ़कर मुझे और कुछ अच्छा नहीं लगेगा ऐसा में मत आप देखिए कैसे कैसे जीवन है जिनों कितना तपस्या की है तब जाकर यतनी बड़ी पा जनसंग और भाजपा के शिल्प कारों की प्रेरनातायक कहानिया नमों एप पर साझा करना बहुत ही सरल है आईए जानते हैं इसके साथ आसान चरण चरण 1. सबसे पहले नमो एप के होम स्क्रीन पर जाकर कमल पुष्प मॉड्यूल के बैनर पर क्लिक करें आप क्यूर कोड को स्कैन करके भी सीधे इस नेक अभियान से जुड़ सकते हैं चरण 2. अगले कदम पर आप अपना विवरण भरें और अपना नाम, जन्मतिथी, राज्य, जिला, आपका पद और फोन नमबर साझा करें चरण 3. इसके बाद अगले स्क्रीन पर आप उस कमल पुष्प का नामांकन विवरण भरें, जिनकी प्रेरणादाय कहानी आप नमो एप पर साझा करना चाहते हैं उनका नाम, जन्मतिथी, राज्य, जिला, शहर, संगठन्वे पद और उनके सक्रिय वर्ष इत्यादी की जानकारी नमो एप पर जमा करें चरण 4. अगले स्क्रीन पर आप उनका योगदान 1000 शब्दों में लिख कर बता सकते हैं चरण 5. इसके अलावा न्यूस पेपर कटिंग्स, विडियो लिंक, पुरानी तस्वीरें और विडियो अपलोड करके आप इन कहानियों को नमो एप पर सब्मिट कर सकते हैं चरण 6. आप स्वेम भी विडियो बना कर अपने आसपास के कमल पुष्प की कहानी नमो एप पर सब्मिट कर सकते हैं चरण 7. इसके साथ ही दूसरों द्वारा साजा की गई प्रेरनादाय कहानियों को भी नमो एप पर देख सकते हैं और सभी सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म्स पर अपना सब्मिशन साजा करके दूसरों को प्रेरित भी कर सकते हैं देखा कितना आसान है ना नमो एप पर कमल पुष्प की कहानिया शेयर करना इस आसान प्रक्रिया द्वारा आप जितनी चाहे उतनी कमल पुष्प गाथाएं नमो एप पर शेयर कर सकते हैं और संगठन के इस नेक अभियान को बल दे सकते हैं